नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं The rural fight और मैं हूं आपका अपना Som Dahiya. दोस्तों, मैं छोटी-छोटी वीडियोस में बहुत छोटी-छोटी नॉलेज को इकट्ठा करके आपके लिए लेकर के आता हूं। यदि आपको ये मेरा प्रयास अच्छा लगता है तो आप मेरी वीडियोस को शेयर करते रहना और अपने वैल्यूएबल कमेंट हमें देते रहना और वीडियो को पूरा देखना एक बार। तो दोस्तों, आज की जो इम्पोर्टेंट नॉलेज मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ वो है दो वर्ड हैं इंग्लिश के। एक है सी, सी मीन्स होता है देखना, S E E, see means होता है देखना, और एक होता है meet, M double E T, meet means होता है मिलना। दोस्तों, सी का मीन्स होता है देखना और मीट का मीन्स होता है मिलना, लेकिन सी को हम कई बार मिलने के केस में भी यूज करते हैं। तो देखिए एक बार इस केस को देख लेते हैं कहाँ हम सी को मिलने के केस में यूज करते हैं। दोस्तों, इससे पहले एक और चीज आप समझ लो, दो वर्ड हैं फॉर्मल इनफॉर्मल। फॉर्मल जहां ऑफिशियल लैंग्वेज यूज करें, ऑफिशियल जहां पे हम रहें वहां उसको फॉर्मल कहते हैं, और इनफॉर्मल हम जहां पर ऑफिशियल ना होकर के फ्रेंडली हों और जैसे घर की तरह रहते हों, जैसे दोस्तों के साथ हैं, तो वो क्या है हमारा इनफॉर्मल है। तो जब आप किसी इनफॉर्मल से मिलते हो, जैसे आ, मैं मेरे दोस्त से मिलने जा रहा हूं, तो वहां पे कहेंगे I am going to meet my friend, वहां पे हम मीट का प्रयोग करेंगे, ठीक है। आप किसी अपने रिश्तेदार से मिलने जा रहे हो, I am going to meet my relative, whatever your son in law, father in law, mother in law, brother in law, किसी से भी आप मिलने जा रहे हो तो वहां पे कह सकते हो I am going to meet. यदि उसी केस में आप किसी ऑफिशियल से मिलने जा रहे हो, लाइक आप प्रिंसिपल से मिलने जा रहे हो, आप किसी टीचर से मिलने जा रहे हो फॉर ऑफिशियल पर्पस, ये नहीं कि टीचर से मिलने जा रहे हो और अपने पर्सनल काम से जा रहे हो, वो नहीं। यदि आप ऑफिशियल काम से और किसी ऑफिशियल पर्सन से मिलने जा रहे हो तो वहां पे हम सी का प्रयोग करते हैं। I am going to see the principal today, I am going to see your headmaster today, ठीक है। तो आज मैं आपके हेडमास्टर से मिलने जा रहा हूं, आप आज मैं आपके प्रिंसिपल से मिलने जा रहा हूं। तो एक, दो चीज़ें आपको याद रखनी है, फॉर्मल जहां पर ऑफिशियल हो और इनफॉर्मल जहां पे आप ऑफिशियल ना हो करके बिल्कुल घर की तरह रहते हो और फ्रेंडली से हो, तो वहां पर हम इनफॉर्मल यूज़ करते हैं। तो मीट जहां पर इनफॉर्मल हो और सी जहां पर हम फॉर्मल हो, ऑफिशियल हो। तो आशा करता हूं कि आपको ये जानकारी बहुत पसंद आई होगी। यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो आप अपने दोस्तों को भेजने में हिचकिचाहट मत करना। तो see you in the next video, by the time take care, be happy, keep smiling.